गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्टार्ट करते हैं आज की current affairs की वीडियो। और आज मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर करवाने वाला हूं, जो कि यदि आप SSC, bank, railway, UPSC, MPPSC की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी ये वीडियो। और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि 66 film Fare award 2021 के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हो सकते हैं और यहाँ से कौन-कौन से पॉइंट होंगे जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि यहाँ पर 28-29 का जो करंट अफेयर है उसमें कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, आ, जिनको हम शामिल कर रहे हैं, जैसे नेशनल न्यूज़ कौन-कौन सी हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो स्टेट न्यूज़ कौन-कौन सी हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अवार्ड्स कौन-कौन से हैं। फिर अगर हम इसके आगे अगर हम बात करें तो banking news कौन-कौन सी है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर 28-29 की न्यूज़ भी शामिल कर रखी है। यदि आपको इस वीडियो की, आ, यहाँ पर अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से टेलीग्राम ज्वाइन करिए और वहाँ से आपको इसकी पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर देखिएगा 66 film Fare awards 2021 की जो कंप्लीट लिस्ट है वो आपको सामने दिखाई दे रही है, जिसमें अगर हम बात करें तो अभी छियासठवें एनुअल film Fare award दे दिए गए हैं। और इसमें अगर हम आगे देखें तो आप देखिएगा यहाँ पर राजकुमार राव, जो कि आप जानते होंगे अभिनेता हैं, और रितेश देशमुख जो हैं, इन्होंने इस को होस्ट किया है और ये दोनों एक्टर हैं फिल्म फिल्म इंडस्ट्री के, आप जानते होंगे बहुत अच्छे तरीके से। और साथ के साथ आपको बता देते हैं कि यहाँ पर आपको पता होगा despite the difficulties the film industry face during 2020, आपको पता होगा 2020 में यहाँ पर फिल्म इंडस्ट्रीज़ की बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ का सामना यहाँ पर फिल्म इंडस्ट्रीज़ को करना पड़ा है, क्योंकि यहाँ पर कोविड नाइन्टीन पैंडमिक था बहुत ज़्यादा। लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर 2021 में इन्होंने यहाँ पर ये अवार्ड की घोषणा कर दी है, जिसमें अगर हम बात करें इंडियन सिनेमा में तो अगर हम देखें among the winners was the late Irfan Khan को यहाँ पर अवार्ड दिया गया है। और यहाँ पर यहाँ से क्वेश्चन इसलिए और बन सकता है क्योंकि आपको पता होगा हाल ही में अभी इरफान खान की मृत्यु हुई है। और अगर हम बात करते हैं इसके अलावा अमिताभ बच्चन जी को यहाँ पर अवार्ड दिया गया है। तो यहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, तो ध्यान से आप समझिए, कंप्लीट लिस्ट मैंने यहाँ पर आपको दे रखी है। अब अगर हम बात करें तो यहाँ पर कौन-कौन से अवार्ड मिले, तो बेस्ट फिल्म की अगर हम बात करें तो यहाँ पर थप्पड़ मूवी जो है उसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है, जो कि एक थप्पड़ पे था कि यहाँ पर जो हीरोइन रहती हैं उनको एक थप्पड़ मार दिया जाता है हीरो के द्वारा, और उसके बाद ये पूरी मूवी उसी पर बेस्ड है। तो अगर हम बात करें बेस्ट फिल्म क्रिटिक्स की, तो यहाँ पर प्रतीक बैट्स जो हैं इनको यहाँ पर मिला है और ये ई एल आई ओ के लिए मिला है, ध्यान रखना। तो बेस्ट फिल्म कौन सी है यहाँ पर, प्रतीक बैट्स, ठीक है, ई एल आई ओ को, ठीक है। अगर हम बात करें बेस्ट डायरेक्टर की तो ओम राउत को यहाँ पर बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है। आपको पता होगा तानाजी मूवी आई थी जो कि अजय देवगन जिसमें अभिनेता थे, द अनसंग वॉरियर, आप जानते होंगे बहुत अच्छी मूवी है ये। फिर अगर हम बात करें बेस्ट एक्टर की तो यहाँ पर लीड रोल मेल के लिए इरफान खान को मिला है अंग्रेजी मीडियम में, जो इन्होंने यहाँ पर भूमिका निभाई, जो कि महत्वपूर्ण भूमिका थी और यहाँ पर बहुत अच्छा रोल इन्होंने किया है। फिर अगर हम बात करें बेस्ट एक्टर की क्रिटिक्स में तो अमिताभ बच्चन को मिला है गुलाबो सिताबो के लिए, ठीक है। यहाँ पर भी अमिताभ बच्चन ने एक बूढ़े आदमी का रोल किया है जो कि ज़बरदस्त रोल है। फिर आगे बढ़ते हैं तो best actor in a lead role में अगर हम बात करें तो तापसी पन्नू को थप्पड़ के लिए दिया गया है। और फिर आगे बात करें बेस्ट एक्ट्रेस के लिए तो बेस्ट एक्ट्रेस में यहाँ पर अवार्ड मिला है तिलोटामा सोमे एस I R के लिए, ठीक है। Best actor in a supporting role के लिए मेल में मिला है सैफ अली खान को तानाजी द अनसंग वॉरियर के लिए। Best actor in a supporting role में फीमेल फारूक जफर को मिला है गुलाब सिताबो के लिए, याद रखना। फिर अगर हम बात करें तो यहाँ पर बेस्ट स्टोरी के लिए अनुभव सुशीला सिन्हा को, ठीक है, और मृणामयी लगाओ वैकुल के लिए थप्पड़ के लिए इनको ये अवार्ड मिला है बेस्ट स्टोरी अवार्ड। फिर अगर हम बात करें बेस्ट स्क्रीन प्ले की तो रहना गैरा को मिला है सर के लिए। बेस्ट डायलॉग जूही चतुर्वेदी गुलाब सिताबो के लिए मिला है। तो इस प्रकार ये अलग अलग अवार्ड मिले। मैंने मैंने आप मैंने आपको बेस्ट जो इम्पॉर्टेंट थे वो मैंने आपको ऊपर बता दिए हैं और पूरा लिस्ट मैंने यहाँ पर आपको प्रोवाइड की है, तो डिस्क्रिप्शन से आप इसकी लिस्ट भी प्राप्त कर सकते हैं। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो दिया गया है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, क्योंकि इरफान खान अभी हाल ही में न्यूज़ में थे, क्योंकि इनकी अभी हाल ही में मृत्यु हुई है, याद रखना। तो बेस्ट म्यूजिक एल्बम के लिए प्रीतम को मिला है लूडो के लिए, लूडो में इन्होंने म्यूजिक दिया है जिसके लिए, और बेस्ट लिरिक्स के लिए गुलजार को मिला है छपाक के लिए यहाँ पर, और बेस्ट प्लेबैक सिंगर के लिए राघव चैतन्या को मिला है एक टुकड़ा धूप का थप्पड़ के लिए यहाँ पर मिला है। तो थप्पड़ को काफ़ी सारे अवार्ड यहाँ से मिले हैं। बेस्ट प्लेबैक सिंगर के लिए फीमेल आशीष कौर मलंग के लिए मिला है, याद रखना। तो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारी मैंने आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आगे अगर हम बात करें तो यहीं हम नेशनल न्यूज़ की बात कर ले रहे हैं, तो डॉक्टर हर्षवर्धन यहाँ पर लॉन्च किया है ट्राइबल टीबी इनिशिएटिव। और आपको पता होगा जो टीबी टीबी डे था उस पर इन्होंने ये लॉन्च किया है और ये एक महत्वपूर्ण न्यूज़ है, तो ध्यान रखना। तो टीबी मुक्त भारत के लिए इन्होंने नारा दिया है। और अभी आपको पता होगा जम्मू एंड कश्मीर जो है वो टीबी मुक्त घोषित कर दिया गया है। तो डॉक्टर हर्षवर्धन यहाँ पर लॉन्च कर रहे हैं ट्राइबल टीबी इनिशिएटिव और यहाँ पर टीबी मुक्त भारत का यहाँ पर ये अभियान चला रहे हैं, ध्यान रखना। और इसके साथ साथ इन्होंने अलग को भी यहाँ पर ये शुरुआत कर रहे हैं। तो यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। और आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि यहाँ पर अगर हम बात करें तो बादगाम इन जम्मू एंड कश्मीर जिस जो कि T V F T V free declare कर दिया गया है वर्ल्ड टीबी डे पर, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता था। फिर बात करते हैं स्टेट न्यूज़ में, तो यूपी गवर्नमेंट यहाँ पर बनाना फेस्टिवल कुशीनगर में यहाँ पर आयोजित कर रही है और उत्तर प्रदेश यहाँ पर गवर्नमेंट यहाँ पर ऑर्गेनाइज कर रही बनाना फेस्टिवल, याद रखना कुशीनगर में, जिसमें 35 फार्मर हैं एंड एंटरप्रेनर हैं यहाँ पर, याद रखना। वन डिस्ट्रिक्ट और वन प्रोडक्ट की भी यहाँ पर नींव रखी गई है ओ डी ओ पी की स्कीम की, याद रखना, जो कि महत्वपूर्ण हो सकता है। अब अगर हम आगे बात करते हैं इसी में, तो उत्तर प्रदेश के जो कैपिटल है वो है लखनऊ और उत्तर प्रदेश के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और यहाँ के जो सीएम हैं वो हैं योगी आदित्यनाथ, याद रखना। फिर अगर हम बात करें तो नागालैंड हेल्थ मिनिस्टर लॉन्च किया है यहाँ पर आई लर्न, ठीक है, आई लर्न यहाँ पर इन्होंने कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए, ऑफिसर्स जो हैं उनके लिए यहाँ पर आई लर्न यहाँ पर इसको लॉन्च किया है। Nagaland health and family welfare minister S Pangnyu Phom has launch I learn, ठीक है, तो जो वेलफेयर मिनिस्टर हैं उन्होंने इसको लॉन्च किया है, याद रखना। और यहाँ पर उनका जो ऑफिस है वहीं से कोहिमा में, और आप जानते होंगे नागालैंड की जो कैपिटल है वो कोहिमा है, तो यहाँ पर इसको लॉन्च किया है, याद रखना। तो 189 हेल्थ एंड वेलफेयर सेंटर्स यहाँ पर सिटी स्टेट में बनाए जाएंगे। फिर अगर हम बात करें यहाँ पर चीफ मिनिस्टर कौन है नागालैंड के, तो नेफ्यू रियो यहाँ पर चीफ मिनिस्टर हैं और गवर्नर कौन है तो आर एन रवि हैं। और आगे अगर हम बात करें international news की, तो New Zealand passes micro carriages bereavement leave law, तो यहाँ पर न्यूजीलैंड ने यहाँ पर वेयर, वेयर ईवेंट लीव लॉ यहाँ पर लॉन्च किया है, कौन है, न्यूजीलैंड ने, ठीक है, याद रखना। और अगर हम बात करें यहाँ पर न्यूजीलैंड्स की, तो parliament has passed legislation giving mothers and their partner the right to paid leave following a miscarriage और stillbirth, becoming only the second country in the world to be so. India is the only other country with similar legislation. भाई इंडिया ने भी ये लेजिस्लेशन यहाँ पर इंडिया में भी स्टार्ट किया था, ठीक है, याद रखना। और इसके अलावा यहाँ पर न्यूजीलैंड ने भी यहाँ पर ये स्टार्ट कर दिया है। और इन्होंने बोला the leave provisions apply to mothers, their partners as well as parent planning to have a child through adoption और surrogacy. One in four New Zealand women has had a miscarriage. तो भाई यहाँ पर ये बोला गया है कि अगर यहाँ पर मदर को तो यहाँ पर हॉलीडे मिल ही सकती है, लेकिन साथ के साथ जो फादर है उनको भी मिल सकता है। और ये बोला गया कि अगर वो किसी बच्चे को यहाँ पर एडॉप्ट करते हैं तो उसके लिए या सरोगेसी करती हैं तब, ठीक है। तो ये मिसकैरेज के लिए यहाँ पर ये बात बोली गई है। तो ये इंडिया में तो था ही, लेकिन न्यूजीलैंड में भी ये लॉ बना दिया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है।
फिर अगर हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या-क्या हो सकता है, तो prime minister of New Zealand कौन है, तो जेसिंडा आर्डर्न है। कैपिटल क्या है न्यूजीलैंड की, तो वेलिंगटन है। The currency of New Zealand क्या है, तो अगर हम बात करें यहाँ की करेंसी तो डॉलर है, याद रखना। फिर अगर हम आगे बात करें तो H D F C bank named India's best S M E bank. अगर हम इसमें देखें तो H D F C bank जो है ये इंडिया की बेस्ट एस एम ई बैंक बन चुकी है और यहाँ पर India's best bank for S M Es यहाँ पर इसको बना दिया गया, ठीक है। और Asia money best bank award 2021 भी इसको मिला है। फिर अगर हम आगे बात करें तो इकोनॉमिक न्यूज़ में एस एंड पी ने यहाँ पर जो, आ, इस, आ, इंडिया की जो फाइनेंशियल, फाइनेंशियल ईयर 2022 के लिए जो जीडीपी ग्रोथ है उसका जो दिया है, इन्होंने बोला कि भाई यहाँ पर 10 से यहाँ पर इसकी जीडीपी ग्रोथ हो जाएगी कितनी, 11%। और S and P global rating में यहाँ पर इन्होंने इसको रेस कर थोड़ा सा बढ़ा दिया है और कहाँ 10 से कहाँ तक पहुँचा दिया है, 11। 2022 में ऐसा बोला गया है कि 2021-22 में इतना रहने का अनुमान है। और चाइना में इन्होंने बोला कि 7 से 8 होने का अनुमान है। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, तो अगर हम बात करें इसके हेड क्वार्टर की, तो हेड क्वार्टर कहाँ, न्यूयॉर्क में है। और यहाँ पर इसके जो प्रेसिडेंट है वो कौन है, तो जॉन वेरी वेरिसफोर्ड इसके प्रेसिडेंट है, याद रखना, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बन सकता है। फिर बात करते हैं रैंक की, तो World Bank releases world development report, यहाँ पर वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट जारी कर दी है वर्ल्ड Bank ने। और 2021 की ये रिपोर्ट है, डेटा फॉर बेटर लाइफ्स, मतलब यहाँ पर सही तरीके से लोग रह सकें इसके लिए यहाँ पर वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 2021 जारी करी गई है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है कि वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट यहाँ पर कौन जारी करता है, तो वर्ल्ड Bank. तो बात करते हैं वर्ल्ड Bank की, तो यहाँ पर जो हेडक्वार्टर्स हैं इसका कहाँ है, तो वाशिंगटन डीसी में है, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट में। वर्ल्ड Bank फॉर्मेशन कब हुआ था इसका, तो 1944 में हुआ था। डेविड मालपास इसके अभी प्रेसिडेंट हैं। तो आप मालपास से, माल से भी याद रख सकते हैं कि वर्ल्ड Bank, Bank में ज़्यादा माल होता है इसलिए इसके प्रेसिडेंट कौन है, मालपास हैं। अब अगर हम बात करें ग्लोबल विंड रिपोर्ट की, 2021 आ गई है और यहाँ पर बोला गया है कि 2020 was best year for wind industry. तो इन्होंने ये बोला कि 2020 जो है वो बहुत बेस्ट रहा है विंड विंड इंडस्ट्रीज़ के लिए, और बोला कि despite the Covid nineteen pandemic, इन्होंने ये बताया कि भाई यहाँ पर कोविड पेंडेमिक था उसके बाद भी ये बेस्ट ईयर रहा 2020। और इसके पीछे वजह यह है कि क्योंकि ये विंड मतलब हवा पर कम पॉल्यूशन हुआ है, कहीं ना कहीं इसकी वजह से भी ये बेस्ट माना जाता है। और ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2021 जारी हो गई है और यहाँ पर ये बोला गया है कि this is the sixteenth annual flagship report released by G W E C on March 25 2021। The 93 gigawatt represents a 53% year on year increase. मतलब यहाँ पर तिरपन परसेंट के साथ ये हर साल साल बाय साल इंक्रीज होता चला जा रहा है, 93 गीगावाट।
के द्वारा, ठीक है, याद रखना। तो ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। आप बात करते हैं ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल की, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ, तो ब्रुसेल्स में है, और ब्रुसेल्स कहाँ, तो बेल्जियम में है। और बात करते हैं इसके सीईओ की, तो वो हैं बैन वैकवेल, याद रखना। और बात करते हैं यहाँ पर ये फाउंडेड कब हुआ था, 2005 में हुआ था। और बात करें अब हम अपॉइंटमेंट की, तो यहाँ पर सेल के चेयरपर्सन बन गए हैं सोमा मंडल, ठीक है, इसके अपॉइंटमेंट इनको मिल गया है, इसका सोमा मंडल जो है चेयरपर्सन बन गए हैं किसके, सेल के। अब सेल का फुल फॉर्म क्या है, तो आप जानते होंगे steel authority of India limited, जो कि यहाँ पर कई बार एग्जाम में आ चुका है। बात करें सेल का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो न्यू दिल्ली में। ये फॉर्मेशन कब हुआ इसका, तो उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। अब बात करें US president Biden invites PM Modi to leaders summit on climate. भाई क्लाइमेट पर जो लीडर समिट होने वाला है उसमें यहाँ पर पीएम मोदी को इनवाइट किया है कौन ने, जो बाइडन ने, जो कि यूएस प्रेसिडेंट हैं, याद रखना। अब बात करते हैं सेवन्थ एनुअल समिट जो कि नेशनल हेल्थ हेल्थ के लिए है, तो ये यहाँ पर union minister for health and family welfare आप जानते हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, मैं ऊपर आपको बता चुका हूँ, ये इसमें शामिल होने वाले हैं। सेवन्थ एनुअल समिट है ये, याद रखना, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि कोविड नाइन्टीन का दौर अभी चल रहा है। अब बात करते हैं अवार्ड्स की, तो महेंद्र गिरी रेंज ऑफिसर है जो कि, तो उनको मिला है यहाँ पर वॉन, ये यहाँ पर जीत गए हैं इंटरनेशनल इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड, भाई जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है। इंटरनेशनल अवार्ड है इसलिए महेंद्र गिरी जो कि एक रेंजर ऑफिसर हैं, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि राजाजी टाइगर रिजर्व जो है उसमें यहाँ पर ये एक रेंजर ऑफिसर है और ये एशिया का मोस्ट प्रेस्टीजियस अवार्ड है, तो इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड इनको अभी मिल गया, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पर। बात करते हैं फॉर्मर आरबीआई डिप्टी गवर्नर की केसी चक्रवर्ती, जो अभी इनकी हाल ही में मृत्यु हो गई है, ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बन सकता है आपके लिए। फिर बात करते हैं यहाँ पर उन्नीस सौ इकहत्तर battle of Basantar hero lieutenant general Pinto retired, इनकी भी अभी हाल ही में मृत्यु हो चुकी है, तो ये याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन सकते हैं। फिर बात करते हैं यहाँ पर कि जर्नलिस्ट एंड ऑथर रहे हैं अनिल धारकर, उनकी भी अभी मृत्यु हो गई है हाल ही में, जो कि मुंबई इंटरनेशनल लिटरेरी फेस्टिवल के जन्मदाता रहे हैं, इनको इसने इन्होंने इस्टेब्लिश किया था। और साथ के साथ द रोमांस ऑफ साल्ट जैसी बुक लिखी है, महात्मा गांधी इस दांडी मार्च के बारे में इन्होंने यहाँ पर बुक लिखी है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। फिर बात करते हैं Suez canal reopen after the giant stranded ship is freed. भाई Suez canal जो कि अभी बंद हो गई थी, ठीक है, उसको रीओपन करने का प्लान बन चुका है और यह बहुत जल्दी रीओपन हो जाएगी।
तो याद रखना। तो यहाँ पर मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट current affair आपको करवाए 28 और 29 तारीख के, और इससे पहले मैंने आपको Filmfare Awards के बारे में भी मैंने आपको बताया। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने यहाँ पर डिस्कस की हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को बताइए कि Bharat Education में भी अब current affairs के वीडियोस स्टार्ट हो गए हैं, जो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.